हमारे सेना का शौर्य और पराक्रम तो ऐसा है कि लोगों की रूह कांप जाए। लेकिन यह सब शायद मोदी जी के मौन, शायद मोदी जी के चुप रहने, शायद मोदी जी की जो क्लीन चिट दी गई थी, कोई घुसा हुआ नहीं है, उसी से चीन का दुस्साहस लगातार बढ़ रहा है। क्योंकि ये बेधड़क विस्तारवाद, ये निर्लज्ज घुसपैठ चीन तभी कर सकता है जब हमारी सरकार और हमारे प्रधानमंत्री मूक दर्शक बने हुए हैं। आंखों पर पट्टी बांधकर और मुंह में दही जमाकर अगर सोचा जाए कि इस समस्या का निवारण हो जाएगा तो वो निवारण नहीं होगा। आप सेना के मनोबल के साथ खिलवाड़ जरूर कर रहे हैं मोदी जी, ये हम जरूर इस मंच से और तमाम और मंचों से कहते हैं। आपको बड़ी दिक्कत हो जाती है, छुई मुई बन जाते हैं, कोई आपको कह दे आपकी पूरी ट्रोल सेना लग जाती है। लेकिन क्या देश से बड़े हैं आप? इस देश की भूभागीय अखंडता पर आज खतरा मंडरा रहा है। तमाम रिपोर्ट के मुताबिक चीन हमारे घर में घुसकर बैठा हुआ और हमारे घर में घुसकर अब स्थायी शेल्टर बना रहा है और आप एक शब्द नहीं बोल रहे हैं। जब प्रधानमंत्री अपने पद की गरिमा को भूलकर उल जलूल बातें करते हैं, उल जलूल टिप्पणियां करते हैं, तो सुनने को भी तैयार रहे, हम उनकी बिल्कुल इज्जत करते हैं। लेकिन मैं आपसे पूछना चाहती हूं, ये छुई मुई बन के प्रधानमंत्री जी क्यों रहते हैं? आप छुई मुई हैं क्या? अरे आप देश के प्रधानमंत्री हैं, आपकी दस आलोचना करी जाएगी, आपसे दस सवाल पूछे जाएंगे। देश ने आपको चुनकर इतने सर्वोच्च पद पर बिठाया तो आपकी जवाबदेही तय नहीं होगी। एक सवाल पूछ लो तो प्रधानमंत्री की बेइज्जती कर रहे हैं, एक सवाल पूछ लो तो इसका बदला कौन देगा? अरे कब तक अपने बददिमाग प्रवक्ताओं के पीछे छुपे रहिएगा? और ये छुपे रहने की आदत छोड़ दीजिए, क्योंकि प्रधानमंत्री जब वैधव्य झेलती हुई हमारी प्रेसिडेंट को कांग्रेस की विधवा कहते हैं और एक मां को जर्सी गाय कहते हैं और एक पत्नी को पचास करोड़ की गर्लफ्रेंड कहते हैं, एक चुनी हुई मुख्यमंत्री के साथ दीदी और दीदी करते हैं, तब उनकी गरिमा कहां चली जाती है? कहां है प्रधानमंत्री पद की गरिमा जब वो अचार के डब्बे पर कहते हैं औरत की फोटो लगा दो, अचार का अचार बिकने लगेगा? कहां है प्रधानमंत्री पद की गरिमा की एक चुनी हुई सांसद को अपने बगल में जो बैठी सामने बैठी हुई सांसद को सूपनखा कहते हैं? क्या है प्रधानमंत्री पद की गरिमा की प्रधानमंत्री को रेनकोट कर पहन, रेनकोट पहनकर नहाता हुआ कहते हैं? तो आप सब बोलिए और हम वो सहते रहें, और आपसे अगर एक भी तीखा सवाल पूछ लिया जाए तो आप छुई मुई हैं। अरे आप देश के प्रधानमंत्री हैं, हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री हैं, थोड़ा सीना चौड़ा करिए और बातें सुनिए, आलोचना सुनिए। इस पद पर बैठा हुआ व्यक्ति आलोचना भी सुनता है, समाधान भी करता है। आप सिर्फ कभी अपने प्रवक्ता के पीछे, कभी ट्रोल आर्मी के पीछे, कभी सॉरी टू से जो पत्तलकार हैं, जो चरण चुंबक हैं, उनके पीछे छुपे रहते हैं। आप कुछ भी बोलिए तो वो लीला कर रहे हैं आप, हम कुछ बोले तो हम पाप कर रहे हैं, ये तो नहीं चल पाएगा। आप अपने पद की जितनी गरिमा दिखाइएगा उतनी ही गरिमा से आपसे बात करी जाएगी। आप अपने पद की गरिमा प्रधानमंत्री रहते हुए खोइएगा तो आपका भी पद उस तरह की प्रतिष्ठा से विहीन होगा।